आदाब अर्ज़ है। तो सबसे पहले तो शहरियार रिजवी का तो हमारे भाई हैं, इनका सबसे बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। इसकी दो वजह हैं। एक तो बड़ी रस्मी सी वजह है कि इन्होंने ये प्रोग्राम यहाँ मुनक़िद किया और सब लोगों को मदऊ किया, और जिस लगन और जिस सलीक़े से इन्होंने सब इंतज़ाम किया है वो यहाँ की हर चीज़ से वाज़ेह है, चाहे वो फ्लायर हो, ब्रोशर हो, सब चीज़ें आपको देख सकते हैं कि बड़े दिल से इन्होंने किया है। और शुक्रिया की जो दूसरी वजह है वो थोड़ी तफसील चाहती है। सो बरसों पहले, आज से 20 बरस पहले, तो शहरियार साहब अपने भाई कुमैल और अपने वालिद माजिद साहब के साथ लखनऊ आए थे और वहाँ उस ज़ख़ीरे का, मरसिए की किताबों का इन्होंने जिस एहतराम से उसको देखा था उन किताबों को, वो बहुत ख़ास चीज़ है। तो आप सबको मालूम है कि लिटरेचर को उर्दू में अदब कहते हैं और अदब के लुग़वी जो डिक्शनरी वाले माने हैं वो हैं रेस्पेक्ट, एहतराम। तो हम लोगों लिटरेचर को सीधा सीधा अदब या अदब को सीधा सीधा लिटरेचर नहीं कहते, हम लोग अदब को अदब कहते हैं, लिटरेचर को अदब कहते हैं। यानी हम लिटरेचर का एहतराम करते हैं, हम अदब का एहतराम करते हैं, हम अदब का अदब करते हैं। तो अब थोड़ी सी मीर अनीस के ताल्लुक से बातें। तो हम लोग मीर अनीस का एहतराम जाहिर सी बातें करते हैं और सिर्फ इसलिए नहीं कि उन्होंने Marsiye लिखे, वो तो कोई भी मरसिया लिखेगा हम उसका एहतराम करेंगे। मगर मीर अनीस की क्या खासियत है, उनका मर्तबा दूसरे मरसिया निगारों से इतना अफजल क्यों है और उनका एहतराम और अदब सबसे ज़्यादा क्यों है, इस पर ज़रा थोड़ी सी बात करना यहाँ बरमहल होगा। तो मरसिया जैसा कि आप सब जानते ही हैं एक मजहबी नज़्म है जिसको सवाब की खातिर पढ़ा जाता है और सुना जाता है। तो Marsiye का ताल्लुक़ ये मज़हब से होने की वजह से ये फितरी तौर पर माना जाता था कि मरसिया चूँकि अकीदत में की गई शायरी है, इसलिए Marsiye को शायरी के जो कॉम्प्लेक्स उसूल है, शेरियात के जो कॉम्प्लेक्स उसूल हैं, उस पर नहीं परखा जा सकता।
भी ठीक है, ये साहब मरसिया कहते हैं तो हमें इनकी इज़्ज़त करना है। तो क्योंकि मरसिया एक मजहबी चीज़ है तो उसका वो जो गज़ल का स्टेटस था वो Marsiye का स्टेटस नहीं था। इज़्ज़त तो थी कि भाई ठीक है, अगर एक शायर साहब हैं और उनकी शायरी में जान नहीं है और बड़े शायर नहीं हैं तो चलो वो मरसिया कह लेंगे और उनका एहतराम हो जाएगा और कुछ रोज़ी रोटी का भी इंतज़ाम हो जाएगा। तो इसीलिए जो उस्ताद शायर थे वो गज़ल के शायर थे, उस्ताद शायर वो गज़ल के, Marsiye के नहीं। तो Mir Anis के ज़माने तक ये सिचुएशन थी, ये हालात थे कि एक तरह से अच्छा नहीं लगता है कहते हुए, एक वो था कि बिगड़ा शायर मरसिया को, कि मतलब वही है कि सब स्टैंडर्ड और थोड़े कमज़ोर शायर हैं तो चलो मरसिया कह के कुछ अपनी ज़िंदगी गुजार लो इज़्ज़त के साथ। तो ये लेबल था उस वक्त भी Mir Anis के ज़माने में। तो Mir Anis का कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने Marsiye का स्टेटस गज़ल के बराबर कर दिया और गज़ल के शायरों से ख़ुद को उस्ताद मनवा लिया। ये बहुत बड़ी बात है। और इतना ही नहीं, उन्होंने अपनी शायरी को करबला के लिए वक्फ कर दिया और अदबी दुनिया को एक तरह का ओपन चैलेंज दे दिया कि मैं सिर्फ करबला पर शायरी करूँगा और तुम लोगों से, गज़ल के उस्तादों से, Marsiye के शायरों, तो, मसनवी के शायरों से ख़ुद को उस्ताद मनवाऊँगा और कुछ नहीं लिखूँगा, सिर्फ और सिर्फ मरसिया कहूँगा। और वो इसमें कामयाब हुए। और ये फ़ख्र करने की बात है कि Marsiye का ये स्टेटस Mir Anis के ज़माने तक नहीं रहा। उन्होंने इसका जो स्टेटस ऊपर कर दिया वही स्टेटस बाद तक रहा। आप देखिए कि ये कितना अहम अचीवमेंट है Mir Anis का कि आज स्कूल, कॉलेज, यहाँ तक कि यूनिवर्सिटी में गज़ल के साथ मरसिया ज़रूर पढ़ाया जाता है। यानी उर्दू सीखने के लिए मरसिया पढ़ना कोर सिलेबस में शामिल है। गज़ल भी आप पढ़िए लेकिन मरसिया भी पढ़िए। ये वही मरसिया है जो पहले बिगड़ा शायर वो वाला था। तो ये बहुत ख़ास बात है। मगर ये ऐसा आसान काम नहीं था। इसके लिए Marsiye को ये स्टेटस दिलाने के लिए Mir Anis ने अपनी शायरी और अपने परसोना पर बहुत काम किया।
यहाँ हम मीर अनीस की शायरी के हवाले से सिर्फ लफ्ज़ और मुहावरे पर दो एक बातें करेंगे और हम वो इस्तिआरा, तशबीह और शेरी सनत निज़ाम को नहीं छू रहे हैं, वो बहुत टिपिकल और टेक्निकल बातें हैं, उनको नहीं छुएंगे। तो शायर के लिए ज़रूरी है कि ज़बान पर उसको कुदरत हो। मीर अनीस के बारे में सबसे आम बात हम और आप यही सुनते हैं कि साहब मीर अनीस की ज़बान बड़ी ज़बरदस्त थी, उनको ज़बान पर बड़ी कुदरत हासिल थी, उनके पास लफ्ज़ों का एक बड़ा ज़ख़ीरा था। ये एक आम बात हम उनके बारे में सुनते हैं, लेकिन इसकी मिसाल बहुत मुश्किल होता है देना कि मतलब ज़ख़ीरा क्या था। तो एक छोटी सी मिसाल देखिए कि मीर अनीस के ज़माने में मीर अली औसत रश्क, उन्होंने एक डिक्शनरी तैयार की थी, नफ्सुल लुग़ा, और ये ये बहुत क्रूशल टाइम पीरियड है मीर अनीस का और उसके थोड़े बाद का। थोड़ा सा बैकग्राउंड के उर्दू उस वक्त तक उसका मेयार, ख़ुद उर्दू ज़बान का मेयार थोड़ा सा नीचा माना जाता था और एक तहरीक शुरू हुई थी, एक मूवमेंट शुरू हुआ था कि उर्दू का स्टेटस कैसे ऊपर लाया जाए। उसमें रिफॉर्म मूवमेंट्स आ जाते हैं, वो एक बड़ा पस मंज़र है कि उर्दू का स्टेटस कैसे ऊपर लाया जाए। तो उसमें ये बहुत था कि जो अरबी और फ़ारसी के लफ्ज़ों को हमें उर्दू में शामिल करना चाहिए ताकि ये एक भारी भरकम ज़बान बन सके, क्योंकि उर्दू का बैकग्राउंड तो बहुत बोलचाल की ज़बान वाला था। तो इस डिक्शनरी की ये ख़ास बात है कि इसमें रश्क साहब ने बिल्कुल आम बोलचाल के लफ्ज़ इस्तेमाल उसमें शामिल किए, आम बिल्कुल बाज़ारू किस्म के लफ्ज़ों को उस डिक्शनरी में शामिल किया और मुहावरे भी बिल्कुल बाज़ारू वाले जो सड़क पर लोग बोलते हैं। तो उस ज़माने में इस डिक्शनरी की ये अहमियत है। तो मीर अनीस के पास इस डिक्शनरी की एक पर्सनल कॉपी थी और उसका एक बड़ा हिस्सा उन्होंने अपने हाथ से नकल किया था और नकल करने में उन्होंने बहुत से लफ्ज़ भी ऐड किए थे। तो जो डिक्शनरी का ऑथर है उससे जो लफ्ज़ छूट रहे हैं वो मीर अनीस ऐड कर रहे हैं अपने पर्सनल कलेक्शन में, और वो वही आम बोलचाल और बाजारू लफ्ज़ हैं। तो ये बहुत अहम है कि आने वाले वक्त के लिए देखना कि उस वक्त मीर अनीस उन लफ्ज़ों को कितनी अहमियत दे रहे थे। उनको था अंदाज़ा कि ज़बान की ताकत इन लफ्ज़ों में होती है। वो फ़ारसी और अरबी के ठीक है, लेकिन जो हमारे आम ज़िंदगी के लफ्ज़ हैं उसमें है असली ताकत। तो यही हम मीर अनीस के मरसियों में बहुत आप देखते हैं, बहुत रवां ज़बान जिसकी वजह से बन जाती है वो इन्हीं लफ्ज़ों की वजह से।
अब एक थोड़ा सा चुभता हुआ सवाल भी है कि ये डिक्शनरी जिसकी कॉपी मीर अनीस की पर्सनल अपनी कॉपी थी, जिसका उन्होंने एक बड़ा हिस्सा अपने हाथ से नकल किया था, बहुत ज़माने तक उनके ख़ानदान में वो डिक्शनरी थी, और ये डिक्शनरी उर्दू अदब का कीमती सरमाया है, उसमें शामिल होना चाहिए। वो डिक्शनरी कहाँ है? इसकी रुदाद बहुत दिलचस्प है, जो हम फिर कभी आप लोगों को सुनाएंगे। है वो कहीं है, कुछ है, अभी उसकी बात होगी। तो अब लफ्ज़ के बाद थोड़ी सी मुहावरे की बात आ रही है, जिसको हम आसानी के लिए टोन कह सकते हैं, मुहावरे को टोन। तो मीर अनीस के ज़माने में दिल्ली और लखनऊ दो ख़ास स्कूल थे, दिल्ली स्कूल और लखनऊ स्कूल, और दोनों की टोन बिल्कुल अलग थी। ये दिल्ली की टोन है, ये लखनऊ की टोन है, और इस टोन को वही समझ सकता है कि जिसको ज़बान और मुहावरे पर कुदरत हासिल हो। मिसाल के तौर पर मिर्ज़ा गालिब का ये शेर आप सब लोग दोहराने लगेंगे, ईमा मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, काबा मेरे पीछे है कलीसा। ये सबको आता है। इस शेर की तशरीह और तफ़हीम यानी इंटरप्रिटेशन में हम लोग बहुत बात कर सकते हैं इसके मतलब में कि साहब वो काबा पीछे है और ये है, उसमें मतलब में बहुत अलग अलग उसके वेरिएशंस। लेकिन ज़बान के लिहाज से अगर ये सवाल किया जाए कि इसमें ज़बान में आपको कुछ दिखाई दे रहा है, तो ज़रा मुश्किल हो जाएगा कि नहीं, ज़बान तो एकदम नहीं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन ये शेर जब मीर अनीस के सामने पढ़ा गया तो उन्होंने जाहिर है इस शेर की बहुत तारीफ़ की और ये कहा कि ये दिल्ली का टोन है, रोके है खींचे है, ये लखनऊ वाले नहीं बोलते हैं। अब ज़बान से जिन लोगों को दिलचस्पी है, शायरी से जिन लोगों को दिलचस्पी है, वो समझे कि ईमा मुझे रोके है, इसका लखनवी टोन क्या बनेगा, काबा मुझे खींचे है, इसका लखनवी क्या बनेगा, ईमा मुझे रोकता है या ईमा मुझे रोके हुए है। तीनों वर्जन ठीक हैं, लेकिन इन तीनों वर्जन में तीन टोन बन रही हैं, और टोन तीन बन रही हैं तो तीनों के मतलब में भी वेरिएशंस आएंगे। ये है मुहावरा और ये है मुहावरे का जादू।
जाहिर सी बात है Mir Anis उनके लिए ये खींचे है, रोके है, इसकी बारीकियां समझना तो बिल्कुल आम बात थी कि वो तो शायरी के फ़न के आला दर्जे पर हैं, उनके लिए ये सब बहुत रोज़मर्रा की बात थी। लेकिन हकीकत ये है कि वो शायरी के फ़न के आला दर्जे पर नहीं बल्कि कमाल के दर्जे पर हैं। कमाल का क्या मतलब होता है? यानी उनके ज़माने में ज़बान के इस्तेमाल का जो क्रूशल और एक्सट्रीमली सेंसिटिव निज़ाम यानी इस्टेब्लिश कन्वेंशंस थे, वो उसके पाबंद नहीं थे कि साहब आप इस मुहावरे को यूं इस्तेमाल कीजिए वरना आपकी ज़बान ख़राब हो जाएगी। वो इसके पाबंद नहीं थे। उनके मरसियों में इसकी बीसियों मिसालें हैं, हम बस एक बिल्कुल सहल सी मिसाल देते हैं। सो इमाम हुसैन के काफ़िले को रोकने के लिए जब हुर आया है तो उसका लश्कर प्यासा था। इमाम हुसैन ने पूरे लश्कर को पानी पिलवाया तो दुश्मन के लश्कर के सिपाहियों ने इमाम हुसैन को दुआएं दी हैं। इस बात को Mir Anis कह रहे हैं, पानी पी पी के दुआएं मुझे देते थे जवां। तो यहां Mir Anis ने मुहावरे को तोड़ा है। असल मुहावरा है पानी पी पी के कोसना, यानी बहुत ज्यादा कर्ज करना, पानी पी पी के कोसना, ये कर्ज है। Mir Anis ने कर्ज को, जो बद्दुआ है, कर्ज को कॉन्ट्राडिक्ट करके इस मुहावरे को दुआइया बना दिया। पानी पी पी के दुआएं देना। इतना ही नहीं, अब ये मुहावरा बिल्कुल हकीकत की अक्कासी भी कर रहा है कि वाकई सिपाही पानी पी रहे थे और दुआएं दे रहे थे। ये मुहावरे की एक्सट्रीम है कि जब वो रियलिटी को बिल्कुल हूबहू प्रेजेंट कर दे। तो दुआ से याद आया कि अभी थोड़ी देर पहले इनसे शहरियार साहब से गुफ्तगू हो रही थी कि Marsiye सुनने के बाद एक ताजगी का एहसास होता है, ख़ास बुज़ुर्गों में उनको एक शिफा का एहसास होता है, क्योंकि वो तो हमने कहा कि हाँ Marsiye तो बस दुआ है ये Marsiye। तो एक उनका दुआइया Mir Anis के दो बंद हैं। लाख हाथ उसके हैं देने के, वो ऐसा है जवाद, हम उसे भूलें तो भूलें, वो हमें रखता है याद। रिज़्क वो हौसले हिर्स से देता है ज़ियाद, शुक्र करते नहीं माबूद का इस पर भी इबाद। वो गनी है कि है मोहताज ज़माना उसका, कभी खाली नहीं होता है ख़जाना उसका। जिस कदर उससे तलब कीजिए खुशनूद है वो, साहिब जूद है, वहाब है, महमूद है वो। हाथ फैलाए जो सौ बार तो मौजूद है वो, बख्श देता है कि हम अब्द हैं, माबूद है वो। परवरिश जुर्म पर भी सुबह मसा होती है, यहाँ से होती है खता, वहाँ से अता होती है। ये दुआ है, ये Mir Anis है। तो शायर का अपनी शायरी की ज़बान के साथ बड़ा नाजुक रिश्ता होता है और जैसे जैसे शायर का मर्तबा बुलंद होता जाता है, ये रिश्ता नाजुक से नाजुक तर होता जाता है। Mir Anis जैसे आला मर्तबे पर फायज़, कमाल के दर्जे को पहुँचे हुए शायर का उनके लफ्ज़ों के साथ इस रिश्ते का एहतराम करने की खातिर से ही ये अदब का एहतराम करने वालों का फ़र्ज़ होता है कि उनके Marsiye सही सूरत में शाया हों। इसी फ़र्ज़ के तहत हमारे दादा मसूद हसन रिज़वी अदीब की ये ख्वाहिश थी कि Mir Anis का मुकम्मल कलाम शाया हो जाए सेहत के साथ। उन्होंने बरसों की तलाश और मेहनत से मरसियों का नायाब ज़ख़ीरा भी जमा कर लिया था। वो इस पर बाकायदा एक टीम बनाकर काम करना चाहते थे और सबको यकीन था कि ये काम उनकी निगरानी में बेहद सलीक़े से होगा। मगर बदकिस्मती से इस प्रोजेक्ट में कुछ पेंच पड़ गए थे जिनके बारे में अब बात करना लाहासिल है। बहरहाल 1975 में, 1975 में उनकी वफ़ात हो गई और ये प्रोजेक्ट तकमील को ना पहुंच सका। अदीब की वफ़ात के बाद उनके कई अधूरे कामों को उनके बेटे Naiyer Masud ने टेक ओवर किया, जिसमें ये Marsiye की एडिटिंग का भी काम शामिल था। और Mir Anis के मरसियों के बारे में एक बड़ी ये बहस है कि उनके कितने Marsiye हैं, सौ हैं, दो सौ हैं, तीन सौ, पाँच सौ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखा है कि दस हज़ार Marsiye हैं। तो अच्छी बात है दस हज़ार हैं, लेकिन वो सामने आ जाएं तो हम लोगों के लिए सच्ची खुशी की क्या बात होगी।
और उसके साथ ये कि अनीस का ऑथेंटिक कलाम कौन सा है, क्योंकि बहुत से मरसी हैं जिसमें दूसरे शायरों का कलाम शामिल हो गया है, तो तो ये बहुत पेचीदा ये पूरा मामला है तय करना कि ये मरसिया मीर अनीस का है और इतने Marsiye Mir Anis के हैं। और हमारे वालिद चूँकि बहुत मोहतात मुहक्किक थे तो वो इस तरह का कभी फैसला कुन बात नहीं कहना चाहते थे कि बस ये है। तो वो इन तमाम बहसों से वाकिफ़ थे और उनको अंदाज़ा था कि इन बहसों का सेटिस्फैक्ट्री नतीजा अब कभी नहीं निकल सकता। इसलिए वो कहते थे कि ज़्यादा ज़रूरी काम ये है कि मतबुआ मरसियों का मतन और तरतीब दुरुस्त की जाए, यानी जो पब्लिश्ड Marsiye हैं उनको ठीक से सही करके छापा जाए। इसी ख्याल की रौ से उन्होंने 1958 के छपे हुए तेज कुमार एडिशन की चार जिल्दों पर फोकस किया। इन मरसियों में कातिब से होने वाली इमले की गलतियों और मरसियों के नकल करने में दर आने वाली मतन की गलतियों की निशानदेही करने का बहुत नाजुक और मोहतात और मेहनत तलब काम उन्होंने 2003 में मुकम्मल कर लिया था। इसके बाद इन मरसियों की कंपोजिंग करवाने और प्रूफ रीडिंग करने का मरहला था, मगर उम्र और अलालत के सबब उनके लिए देर तक बैठकर काम करना मुश्किल था। लिहाजा ये चारों जिल्दें यूं ही अलमारी में बंद हो गईं। कई बरस के बाद जब वो ज़्यादा अलील हो गए कि उनके लिए लिखना पढ़ना बहुत दुश्वार हो गया, तो उनकी कुछ दिलजोई की खातिर से हमने उनके साथ Marsiye का मुतालिया करना शुरू किया और अलमारी में बंद तेज कुमार की वो चार जिल्दें बाहर आईं। ये देखकर हमको बड़ी हैरत हुई कि तेज कुमार की चार जिल्दों के 1394 पेजेस में एक आध पेज छोड़कर कोई पेज ऐसा नहीं है जिस पर वालिद साहब ने करेक्शंस नहीं किए हैं, ढेरों करेक्शंस। और ये भी कि इतना अहम काम अलमारी में बंद था। वालिद साहब को भी इसका बहुत ज़ाहिर अफसोस था कि उनके वालिद का शुरू किया हुआ काम अब तक अधूरा है और उनसे मुकम्मल नहीं हो सका। इन तमाम बातों का नतीजा ये निकला कि हमने अनीस के मरसियों को एडिट करने का project बनाकर काम शुरू कर दिया, जिसमें वालिद साहब के लगाए हुए निशानों को समझकर उनकी दुरुस्ती करने का नाजुक काम था। कई जगह पर ये निशान वाज़े नहीं थे और बहुत सी जगह पर सवालिया निशान लगे हुए थे कि कुछ गड़बड़ तो है लेकिन ठीक से समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि उनको अभी और काम करना था इस पर।
तो इस दौरान हमने हिंदुस्तान, Pakistan, यूके और अमेरिका की libraries और लोगों के पर्सनल कलेक्शन में से मीर अनीस के मरसियों को डिजिटाइज़ करना शुरू किया और एक अपना कलेक्शन बनाया। और अपने जमा किए हुए कलेक्शन और दादा साहब के कलेक्शन से वालिद साहब के नुस्खे को कंपेयर करके हमने ये एडिशन तैयार किया है। अब इस एडिशन में छत्तीस हज़ार शेर हैं, जिनको चार बार हमने प्रूफ रीड किया है और एक बार, दो बार एक हमारे प्रूफ रीडर हैं लखनऊ में ही, बहुत सलीक़े के आदमी हैं, उन्होंने कंपोजिंग भी कंपोजिंग भी की, वसीम अहमद नदवी। उन्होंने इस पूरे दस बरसों में काम में हमारा बहुत साथ दिया। तो एडिटिंग की बहुत सी मुश्किलों के हल करने में Pakistan के मारूफ मरसिया और नीशनास डॉक्टर हिलाल नकवी साहब, हमारे चचा अजहर मसूद, हमारे एक और करम फरमा Karachi में आगा तालिब साहब और यूटी ऑस्टिन के प्रोफेसर सैयद अकबर हैदर साहब और City Press के जो मालिक हैं जिन्होंने ये पूरा ज़िम्मा लिया था, अजमल कमाल साहब, और एक हमारे दोस्त हैं, शायद आप लोग जानते हैं उनको, पीटर नैपसिक। इन सब हजरात ने हमारी बहुत रहनुमाई की है। इस प्रोजेक्ट के मुकम्मल करने में हमको करीब हाँ दस दस बरस तो लग गए थे। इन दस बरसों में मीर अनीस के मरसियों की क्लोज रीडिंग से न सिर्फ Marsiye के साथ हमारा एक गहरा रिश्ता कायम हुआ, बल्कि इन मरसियों ने हमारी कई लिहाज से अदबी तरबियत भी की है। उर्दू ज़बान की तारीख़, उर्दू अदब पर रिफॉर्म मूवमेंट्स के असरात, उर्दू प्रिंट कल्चर और ओरल ट्रेडिशन जैसे टॉपिक्स पर काम करना ही अब हमारा एक तरह का अदबी सरमाया है। आखिर में ये मीर अनीस के एहतराम और दो अनीस शिनास मसूद हसन रिजवी अदीब और Naiyer Masud का मामला था, इसलिए इसकी छपाई में हम किसी तरह की कमी नहीं देखना चाहते थे। यानी हमारी शर्त थी कि तीनों जिल्दें एक साथ आएं और इसका साइज़ भी Marsiye का वो रिवायती वाला बड़ा साइज़ हो। इन शर्तों के कारण पब्लिशर नहीं मिल रहे थे। कुछ कहते थे ठीक है साहब, अभी आप एक जिल्द छाप लीजिए, उसके बाद फिर देखेंगे दूसरे में, नहीं आए तो तीनों साथ ही आए और साइज़ हम यही रखेंगे। तो खैर आखिर जनाब अजमल कमाल, इन्होंने इनसे जब बात हुई इस एडिशन की तो उसके पब्लिश करने पर वो राज़ी हो गए हमारी सब शर्तों के साथ। मगर पब्लिशिंग कॉस्ट ये एक बड़ा मसला भी था और उस वक्त भी इस मुश्किल का जिक्र बातों बातों में शहरियार रिजवी साहब से हुआ तो इन्होंने अपने हलके में कोशिश कोशिश करके अच्छी खासी माली इमदाद फराहम की, यूं इसकी छपाई मुमकिन हो सकी। इसके लिए इन सब हजरात का बेहद बेहद शुक्रिया है। और यूं हम कह सकते हैं कि मीर अनीस के 111 मरसियों का ये एडिशन लिटरेचर का एहतराम करने की रिवायत की एक नुमाइंदा मिसाल है। चलिए, शुक्रिया।
बहुत खूब। और इस किताब की ये खासियत।